नमस्ते दोस्तों, आज हम Thailand के दूसरे सबसे बड़े द्वीप Koh Samui पर एक रोमांचक यात्रा पर निकलने वाले हैं। एक द्वीप जो आपका स्वागत करता है अपने सुनहरे समुंदर तट, नारियल के पेड़ों और ऐसे शांति भावना के साथ जो स्वर्ग को आह्वानित करती है। इसे सोचिए, एक झूला, समुंदर की सप्त सनसनी, Thailand की खाड़ी के ऊपर दृश्य। सपने की तरह लगता है, क्या नहीं? लेकिन यह सब सच है, यहीं Koh Samui पर।
अब Koh Samui तक पहुंचना स्वयं एक यात्रा है। आइए मैं आपको सूरत थानी से एक विरासती लकड़ी की नाव पर यात्रा के बारे में बताता हूं। यह काफी अनुभव था। आप ऑनलाइन ट्रांसपोर्ट बुक करके किसी भी परेशानी से बच सकते हैं। विश्वास कीजिए, यह बहुत आसान है। अगर आप Tourastic के माध्यम से बुक करते हैं तो यह यात्रा और भी आसान हो सकती है। आप पहुंच गए हैं तो आगे क्या? मैं स्थानीय सोंगठेव बस किराए पर लेने की सलाह देता हूं, जो द्वीप के चारों ओर यात्रा के लिए यादगार होगा। साथ ही यह सस्ता तरीका है यात्रा करने का और आप स्थानीय लोगों के साथ मिलजुल कर रहते हैं। मैं हमेशा कहता हूं, सचमुच आनंद लेने और अन्वेषण करने के लिए कम से कम पांच दिन Koh Samui में बिताएं। यह आपको बिना किसी जल्दबाजी के संस्कृति, स्थानीय जीवन, खाना और परिवेश का आनंद लेने की अनुमति देता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, है ना? अधिकांश पर्यटक द्वीप के पश्चिमी हिस्से को पसंद करते हैं और मैंने भी वैसा ही किया। लामाई, चावेंग और बोफुट जैसे क्षेत्र काफी लोकप्रिय हैं। आपको यहाँ हर जरूरी चीज मिलेगी।